कच्चे एवं रिफाइंड पाम तेल की खेप घटने से दिसंबर महीने में भारत का खाद्य तेल आयात सालाना आधार पर 16 प्रतिशत घटकर तेरह दशमलव शून्य सात लाख टन रह गया। उद्योग संगठन Solvent Extractors Association of India के शुक्रवार को जारी आंकड़ों के मुताबिक खाद्य तेलों का आयात पिछले साल दिसंबर में घटकर तेरह लाख सात हजार छह सौ छियासी टन रह गया, जो एक साल पहले समान अवधि में पंद्रह लाख पचपन हजार सात सौ अस्सी टन था। खाद्य तेलों के खंड में कच्चे पाम तेल का आयात आठ लाख तैंतालीस हजार आठ सौ उनचास टन से घटकर छह लाख बीस हजार बीस टन हो गया, जबकि रिफाइंड पामोलिन की आवक दो लाख छप्पन हजार तीन सौ अट्ठानवे टन से मामूली गिरावट के साथ दो लाख इक्यावन हजार छह सौ सड़सठ टन रही। हालांकि समीक्षाधीन अवधि में कच्चे सूरजमुखी तेल का आयात एक लाख चौरानवे हजार नौ टन से बढ़कर दो लाख साठ हजार आठ सौ पचास टन हो गया। गैर खाद्य तेल का आयात दिसंबर 2022 के दस हजार तीन सौ उनचास टन से घटकर पिछले महीने चार हजार टन रह गया। एसईए ने कहा कि दिसंबर 2023 में वनस्पति तेलों, खाद्य तेल और गैर खाद्य तेल का आयात एक साल पहले के पंद्रह लाख छियासठ हजार एक सौ उनतीस टन से सोलह प्रतिशत घटकर तेरह लाख ग्यारह हजार छह सौ छियासी टन हो गया। तेल विपणन वर्ष 2023 से 24 के पहले दो महीनों में वनस्पति तेलों का कुल आयात 21 प्रतिशत घटकर चौबीस लाख बहत्तर हजार दो सौ छिहत्तर टन रह गया, जबकि इसके एक साल पहले की समान अवधि में यह इकतीस लाख ग्यारह हजार छह सौ उनहत्तर टन था। तेल विपणन वर्ष नवंबर से अक्टूबर तक चलता है। इस दौरान खाद्य तेलों का आयात तीस लाख चौरासी हजार पाँच सौ चालीस टन से घटकर चौबीस लाख पचपन हजार सात सौ अठहत्तर टन रहा, जबकि अखाद्य तेलों का आयात सत्ताईस हजार एक सौ उनतीस टन से घटकर सोलह हजार चार सौ अट्ठानवे टन हो गया। नवंबर से दिसंबर 2023 के दौरान खाद्य तेल आयात में रिफाइंड पामोलिन की हिस्सेदारी 15 प्रतिशत से बढ़कर 17 प्रतिशत हो गई है, जबकि कच्चे पाम तेल की हिस्सेदारी पचासी प्रतिशत से घटकर तिरासी प्रतिशत हो गई है। नवंबर से दिसंबर 2023 की अवधि में पाम तेल का आयात बाईस लाख पचास हजार नौ सौ चौबीस टन से घटकर सत्रह लाख तिरसठ हजार छह सौ सतहत्तर टन हो गया। सॉफ्ट oil का आयात आठ लाख तैंतीस हजार छह सौ सोलह टन से घटकर छह लाख बानवे हजार एक सौ एक टन रह गया। Bureau report, Market Times TV.